कि तू सरपट सड़क री शहरा री, मैं उबड़ खाबड़ छोरो हूं, तू बड़ा शहर में रिया करे, मैं छोटा गांव रो छोरो हूं। तेरा सफर सफारी गाड़ी में, छोटी गाड़ी में चढ़े कोनी, मैं ऊंट गाड़े और ट्रैक्टर आलो, तेरी मेरी पार पड़े कोनी। आप सभी का GurukulArmy ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा मेरे लाडले। कोई भी वैकेंसी आए, सब वैकेंसी में लाडले current affairs सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। चाहे कोई भी वैकेंसी हो, सबसे ज्यादा यही क्वेश्चन पूछा जाता है। कौन सा पूछा जाता है लाडले? Current affairs का। ये current affairs सबसे इंपॉर्टेंट रहता है, चाहे वो कोई भी वैकेंसी हो, चाहे एसएससी जीडी हो, चाहे एसएससी सीएचएसएल हो, चाहे आपकी Army अग्निवीर हो, चाहे आपकी Delhi Police हो, लालो सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। इसीलिए सभी एग्जाम को देखते हुए हमारी टीम के द्वारा यह निर्णय किया गया था कि हमारी करंट की क्लास होगी लाडले, जो 50 प्लस क्वेश्चन होंगे अति महत्वपूर्ण, जो एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण होते हैं। तो सभी क्वेश्चंस आपके लिए एक बार साफ लेते हैं सभी बच्चे, एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए और क्लास का आगाज करते हैं लाडले। श्री गणेश करेंगे एक बार बिना किसी देर के लाडले। एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए सभी बच्चे। बिल्कुल बात करते हैं, भारतीय सेना ने कहां अग्निशस्त्र फर्स्ट सैन्य अभ्यास का आयोजन किया था? चार ऑप्शन आपके सामने छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है लाडले। आज का सेशन होगा बड़ा धमाकेदार होगा, जो हर एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण होगा। भारतीय सेना ने कहा अग्निस्त्र फर्स्ट सैन्य अभ्यास का आयोजन किया था? अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख या असम? तो छाप दीजिए एक बार सभी बच्चे कमेंट सेशन में। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है लाडले। बिल्कुल साफ दीजिए एक बार बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है लाडले। जी बिल्कुल एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए सभी बच्चे। बिल्कुल बिल्कुल लाले, आपका राइट आंसर है जो भारतीय सेना ने कहा अग्निस्त्र फर्स्ट सैन्य अभ्यास का आयोजन किया था लाडले, वो कहां किया था? आपके लद्दाख में। कहां किया था? लद्दाख में किया था लाडले। बिल्कुल अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे कि इसके बारे में थोड़ा सा विवरण डाल लेते हैं एक बार सभी बच्चे कि इस अभ्यास में आईडीओ फोर्स के स्वदेशी स्विच मानव रहित हवाई वाहन की तैनाती दिखाई गई थी और एंटी टैंक मिसाइलों और Carl Gustav rocket launcher RL ने भी अभ्यास अग्निस्त्र फर्स्ट में भाग लिया था लाले। इसका भी एक बार स्क्रीनशॉट ले लिए सभी बच्चे। बिल्कुल लाले, आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा सभी बच्चों के लिए, तो एक बार साफ दीजिए। बिल्कुल देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन। बिल्कुल लाडले।
बात करते हैं आगे की ओर। ये जम्मू कश्मीर के सलाला क्षेत्र में थे एक्टर में। बात करते हैं आरएडब्ल्यू का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया है? कि आरएडब्ल्यू का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया है? तपन ढाका, रवि सिन्हा, रम सामंत कुमार गोयल और आर एन काव। चार ऑप्शन आपके सामने छाप दीजिए एक बार बिना किसी देरी के। बिल्कुल लाडले, एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए और मेहनत करते रहिए, क्योंकि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा। यू रूट के ना बेट मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। बिल्कुल लाले, आरएडब्ल्यू का जो नया प्रमुख बनाया था वो लाले किनको बनाया था? बिल्कुल लाले रवि सिन्हा को बनाया गया है। ठीक है लाले, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर की स्थानीय प्रकाशकों की सहायता के लिए भारतीय भाषा कार्यक्रम किसने प्रारंभ किया? अमेजॉन, माइक्रोसॉफ्ट, यूट्यूब या गूगल? तो साफ दीजिए एक बार बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। चार ऑप्शन आपके सामने, एक बार सभी बच्चे कमेंट सेशन में छाप दीजिए। बिल्कुल बिल्कुल लाले, जी हाँ बिल्कुल, स्थानीय भाषा की प्रकाशन के साथ से जो भारतीय भाषा कार्यक्रम है वो किसने प्रारंभ किया था? एक बार सभी बच्चे छाप दीजिए। बिल्कुल लाले, जब राष्ट्रभाषा के प्रचार समिति की स्थापना हुई थी 1936 में, उस समय राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने एक स्वयं संचालित जो राष्ट्र भाषा संस्था के रूप में स्थापित किया था। उसको देखते हुए आपके गूगल ने ऑनलाइन जो प्रक्रिया थी उसको चालू किया था। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि भारत में पहली बार भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई द्वारा लिथियम के भंडार की खोज कहां की गई है? अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख या हिमाचल प्रदेश? बड़ा Important Question है आज का, बिल्कुल लाले सभी के लिए एक बार सेशन को शेयर कर दे भाई। बिल्कुल साफ दीजिए, पहली बार भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा लिथियम के भंडार की खोज कहां की गई है? बिल्कुल लाले जम्मू कश्मीर में। कहां की गई लाले? जम्मू कश्मीर में। और जम्मू कश्मीर में कहां की गई है लाडले? आपके जम्मू कश्मीर के सलाल हेमाना क्षेत्र में। कहां की गई है? सलाल हेमाना क्षेत्र में। सलाल हेमाना क्षेत्र में आपके लिथियम के जो भंडार है उनकी खोज की गई है। बिल्कुल, और इसके बारे में अगर थोड़ी सी और चर्चा कर लेते हैं तो लाले 5.9 मिलियन टन से अधिक लिथियम के भंडार की घोषणा यहां पे जो अनुमानित घोषणा हुई है वो कितनी हुई है लाडले? 5.9 मिलियन टन।
पांच पॉइंट नौ मिलियन टन। ठीक है लाडले, बिल्कुल। बात करते हैं इसके अलावा अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे लाडले कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 की पदक तालिका में शीर्ष तीन स्थान पर किन राज्यों का स्थान रहा था या कौन से स्थान पे प्राप्त हुए थे सब जो प्रथम तीन पे थे? तो साथ दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के चार ऑप्शन आपके सामने लाडले। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल सभी बच्चे एक बार सेशन को दबा के शेयर भी कर दे भाई, क्योंकि आपकी सीएचएसएल के एडमिट कार्ड आ चुके हैं। आप सभी को ये खुशी होगी जानकर जिनका आपका सीएचएसएल का एग्जाम होगा, बिल्कुल उनके लिए एक रामबाण की तरह साबित होगी लाडले। बिल्कुल लाडले, जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 की पदक तालिका में लाडले जो शीर्ष तीन स्थानों पर राज्य रहे थे वो लाडले पहला था महाराष्ट्र, दूसरा था हरियाणा, तीसरा था मध्य प्रदेश और चौथा था लाडले राजस्थान। कौन सा था? चौथे स्थान पे था राजस्थान। तो लाडले महाराष्ट्र ने कुल कितने पदक जीते थे? लाडले महाराष्ट्र ने कुल गोल्ड मेडल जीते थे। कितने? छप्पन गोल्ड मेडल जीते थे। कितने जीते थे लाडले? छप्पन गोल्ड मेडल जीते थे। और हरियाणा ने इकतालीस जीते थे। कितने जीते थे? इकतालीस पदक इस अंक तालिका में जो गोल्ड जीते थे। और इसके अलावा बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश ने लाडले आपके उनचालीस पदक जीते थे। कितने? उनचालीस जो गोल्ड मेडल। और राजस्थान ने कितने जीते थे लाडले? उन्नीस गोल्ड मेडल जीते थे लाडले। बिल्कुल लाडले, इसके बाद में बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि प्रधानमंत्री द्वारा जल संरक्षण के प्रति जागरूकता के लिए जल जन अभियान का शुभांग शुभारंभ कहां किया? चार ऑप्शन आपके सामने, साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए मेरे शेर शेरनियों, क्योंकि आज का सेशन सभी के लिए अति महत्वपूर्ण होगा लाडले। तो सभी बच्चे एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दें भाई लाडलो। बिल्कुल लाडले, जी हां बिल्कुल, प्रधानमंत्री द्वारा जल संरक्षण के प्रति जागरूकता के लिए जल जन अभियान की शुभांकर कहां की गई थी लाडले? राजस्थान में। और राजस्थान में कहां लाडले? राजस्थान के सिरोही में। और सिरोही में कहां लाडले? आबू रोड। सिरोही के जहां आबू रोड है उस आबू रोड में, आबू रोड पे वहां पे स्थापना की गई थी। और आबू रोड में भी स्थापना अगर आगे भी है इसके बारे में पूछ लिया जाए तो लाडले जो प्रजापति ब्रह्मा कुमारी है, प्रजापति ब्रह्मा कुमारी, प्रजापति।
ब्रह्मा कुमारी, ये नाम इंपॉर्टेंट है, इस नाम को कभी मत भूलना। प्रजापति ब्रह्मा ईश्वरीय संस्था थी, ईश्वरीय संस्था। बिल्कुल लाले। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं लाडले कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा किस राज्य के पुलिस बल को प्रेसिडेंट कलर सम्मान प्रदान किया गया है? चार ऑप्शन आपके सामने लाडले, साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में राइट ऑप्शन। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल लाडले आपका राइट आंसर है बिल्कुल हरियाणा पुलिस को गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा जो आपका प्रेसिडेंट कलर सम्मान दिया गया था। ठीक है लाडले, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन का उद्घाटन कब किया? साफ दीजिए एक बार सभी बच्चे, क्योंकि इस बार का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपका। बिल्कुल लाडले, जो मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था आपके नए संसद भवन का उद्घाटन। जी बिल्कुल छाप दीजिए एक बार सभी बच्चे। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल लाडले, 28 मई 2023 को नरेंद्र मोदी के द्वारा नए संसद भवन का उद्घाटन किया गया था। बात करते हैं इस नए संसद भवन के, नए संसद भवन कैसा है लाडले? त्रिकोण। कैसा है? त्रिकोणीय हो है, त्रिभुज के समान त्रिकोणीय, त्रिभुजाकार। ठीक है लाडले, बिल्कुल लाडले, जो बहुत ही बड़ा है, जो अभी संसद है उससे बहुत ज्यादा बड़ा है और 970 करोड़ रुपए इसमें लागत हुई थी। कितनी हुई थी? 970 करोड़ लागत। बिल्कुल लागत का पूछ लिया जाता है तो 970 करोड़ इसमें लागत हुई थी बिल्कुल। और 10 दिसंबर 2020 को इसकी जो नींव रखी गई थी कोविड काल में, कब रखी गई थी? 10 दिसंबर 2020। 10 दिसंबर 2020 कोविड के समय इसकी नींव रखी गई थी लाडले। बिल्कुल जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है इस बार, बिल्कुल लाडले, इसके बारे में वो आगे बात करेंगे लाडले। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि भारत के बयासीवें ग्रैंड मास्टर कौन है? भूपल प्रणीत, विजय लक्ष्मी, विघ्नेश एनआर या साइतन दास। तो साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में सभी बच्चे राइट ऑप्शन। बिल्कुल लाडले, इसकी एज बहुत कम थी लाडले, बिल्कुल।
बिल्कुल लाडले, जो बयासीवें ग्रैंड मास्टर बने थे लाडले, वो कौन बने थे? आपके विपुल प्रणव बने थे। और अगर इसे राज्य की दृष्टि से देखा जाए तो लाडले छह नंबर पे था, और अगर भारत की दृष्टि से देखा जाए तो 82 पे नंबर पे स्थान पे रहा था। और बात करते हैं मात्र 15 वर्ष की उम्र में, कितनी उम्र में? लास्ट 15 वर्ष की इसकी उम्र थी, बहुत ही कम उम्र में तेलंगाना के ये 15 वर्षीय शतरंज खिलाड़ी थे। अगर पूछ लिया जाए तो कहां के थे लाडले? तेलंगाना के। तेलंगाना के मात्र 15 वर्षीय विपुला प्रणव, जिन्होंने शतरंज खिलाड़ी में जो ग्रैंड मास्टर खिताब जीता था। बिल्कुल जो बाकू ओपन 2023 के अंतिम दौर के दौरान अमेरिका के जेएम हंस नीमन को हराकर ये उपलब्धि हासिल की थी। ठीक है लाडले, बिल्कुल। इसके बाद बात करते हैं बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहां आयोजित हुआ? नाडी शहर फिजी, ढाका बांग्लादेश, नई दिल्ली या न्यूयॉर्क अमेरिका। तो साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन। बिल्कुल सभी बच्चे एक बार कमेंट सेशन में राइट आंसर जरूर बताएं लाडले। बिल्कुल लाडले, बिल्कुल बिल्कुल। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 15 से 17 फरवरी को हुआ था, 15 से 17 फरवरी को हुआ था लाडले। बिल्कुल आपका राइट आंसर है। 2023 में हुआ था, आपके नाडी शहर फिजी में हुआ था। और बात करते हैं आपके 11वें विश्व हिंदी सम्मेलन की, जो कहां हुआ था? मॉरिशस में। कहां हुआ था लाडले? जो 11वां हुआ था वो हुआ था मॉरिशस में। 11वां हुआ था आपके मॉरिशस में हुआ था लाडले। बिल्कुल बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि पीएम मोदी के दौरे के दौरान किस देश में हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया कर दिया? बड़ा Important Question है, छाप के रखना लाडले। जिनका सीएचएसएल का पेपर आ रहा है उनका एडमिट कार्ड आ चुका है लाडले। जिनका सीएचएसएल का फॉर्म भरा था उनका एडमिट कार्ड आ चुका है। एडमिट कार्ड जाकर चेक कर ले सभी बच्चे कि उनका एग्जाम कब है और एग्जाम सेंटर कौन सा है। तो सभी बच्चे कमर कस लीजिए, एग्जाम सारे आने स्टार्ट हो चुके हैं। Delhi Police की भी वैकेंसी आई हुई है, एग्जाम डेट आ चुकी है, वो भी कमर कस ले क्योंकि उनके पास भी समय बहुत कम बचा है लाडले। बिल्कुल लाले, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो दो दिवसीय ऑस्ट्रेलिया के दौरे पे गए थे, कहां पे लाडले? ऑस्ट्रेलिया के दौरे पे गए थे। उस समय सोमवार रात को लोगों ने एयरपोर्ट पे पीएम मोदी का भव्य स्वागत किया था और ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में पीएम मोदी ने बीस हजार से ज्यादा भारतीय मूलों के लोगों को वहां पे संबोधित किया था। और सिडनी के जो हैरिस पार्क है, कहां है लाडले? ये सिडनी में है।
और सिडनी का है लाडले ऑस्ट्रेलिया में। तो सिडनी में जो हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया कर दिया गया था इनके सम्मान में। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि गुण पचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां हुआ? जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस या जापान? तो साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन। बिल्कुल बिल्कुल लाडले आपके जापान में हुआ था। और जापान में अगर डेट पूछ ली जाए लाडले तो डेट क्या थी लाडले? 19 से 21 मई, 19 से 21 मई 2023। और बात करते हैं आपके 50वें की, तो 50वां का है लाडले हिरोशिमा। हिरोशिमा में जो आपका 50वां जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ था। बिल्कुल लाडले हिरोशिमा शहर में जी सेवन शिखर सम्मेलन में कई देशों में राष्ट्रीय अध्यक्षताओं के साथ जो बैठक हुई थी, जिसमें पीएम मोदी ने भी जापान के हिरोशिमा में इसमें बैठक में भाग लिया था लाडले। बात करते हैं निम्नलिखित में से किस भारतीय व्यक्ति को यूट्यूब का नया सीईओ नियुक्त किया लाडले। चार ऑप्शन आपके सामने, बड़ा Important Question है आपके बीच में, तो साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में राइट आंसर। बिल्कुल लाडले रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा। यू रूट करना बेटा मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा लाडले। बिल्कुल बिल्कुल लाडले आपके जो नील मोहन है, जो हाल ही में भारतीय व्यक्ति को यूट्यूब का नया सीईओ बनाया है, और किनके जगह बनाया लाडले, जो आपके यूट्यूब के पहले सुसेन वोजिकी की जगह बनाया गया है, जो कंटिन्यूसली 9 साल तक जो सीईओ बनी हुई थी। इसके अलावा बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि कर्नाटका के नए मुख्यमंत्री के पद पर किन्होंने चुना गया है, किन्हें चुना गया है। तो सभी बच्चे एक बार कमेंट सेशन में छाप दीजिए राइट आंसर बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है लाडले। जी बिल्कुल लाडले आपका राइट आंसर है सिद्धारमैया, जिन्हें आपके कर्नाटका के जो राज्यपाल है, कौन है लाडले अभी राज्यपाल? थावरचंद गहलोत, जिनके द्वारा जो सिद्धारमैया को उनको जो कर्नाटका के नए मुख्यमंत्री के रूप में दूसरी बार शपथ दिलाई है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण सेकंड के तहत किस राज्य के गांव 100% ओडीएफ प्लस घोषित हो चुके हैं? चार ऑप्शन आपके सामने, देखते हैं इसका राइट आंसर कौन बताता है लाडले।
तो सभी बच्चे एक बार कमेंट सेशन में छाप दीजिए, क्योंकि आपके जो करंट के क्वेश्चन है लाडले अति महत्वपूर्ण होते हैं सभी एग्जाम की दृष्टि से, क्योंकि अगर किसी भी एग्जाम में आपको सिलेक्शन लेना है तो मेरिट लिस्ट में अगर किसी सब्जेक्ट से आप आते हो तो वो मात्र आपकी यही क्लास होगी जो आपकी करंट की होगी। तो करंट के माध्यम से आप कोई भी वैकेंसी हो उसमें आप घुस सकते हो। बिल्कुल लाडले, तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बिल्कुल लाडले आपका राइट आंसर है। जी हाँ, तेलंगाना जो स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण, चरण जो सेकंड था उसके तहत राज्य के गांव 100% ओडीएफ प्लस घोषित किया गया था। बात करते हैं इसके अलावा लाडले कर्नाटका की, तो कर्नाटका में निन्यानवे पॉइंट पांच प्रतिशत रहा था। कर्नाटका में कहा था लाडले? निन्यानवे पॉइंट पांच प्रतिशत इसकी पोजीशन रही थी दो नंबर पे। बात करते हैं तमिलनाडु की, किसकी बात करते हैं लाडले? आपके तमिलनाडु की बात करते हैं। जो तो तमिलनाडु किस स्थान पे रहा था लाडले? तमिलनाडु आपके तीसरे स्थान पे रहा था। कितने स्थान पे? तीसरे स्थान पे रहा था आपका तमिलनाडु लाडले। बिल्कुल बिल्कुल कर्नाटका के आपके तीसरे स्थान पे रहा था। इसके बीच में एक थोड़ी सी इसकी बात कर लेते हैं। बिल्कुल लाडले जो अपना बिल्कुल क्वेश्चन नंबर था अपना जो, जो तीन नंबर पे रहा था आपका, इसमें हमने दिखाया था लाडले कि तीन नंबर पे आपका जो तमिलनाडु रहा था जो सत्तानवे पॉइंट आठ प्रतिशत के स्थान पे तीसरे पोजीशन पे रहा था लाडले। और बात करते हैं इसके अलावा जो आगे की, बिल्कुल लाडले जिसमें तीन नंबर पे कौन रहा था लाडले, इसमें हमने अभी बात की था इसके चरण के सेकंड के बाद में हमने बिल्कुल लाडले जो स्वच्छ भारत मिशन के तहत ये हुई थी। बिल्कुल साथ दीजिए एक बार इसका कमेंट सेशन में। बिल्कुल हमने जो बात की थी इसमें तेलंगाना जो सब शत प्रतिशत पे रहा था एक नंबर पे, और दो नंबर पे आपका रहा था कर्नाटका जो 99.5 प्रतिशत पे रहा था, और इसमें तीन नंबर पे कौन रहा था लाडले? तीन नंबर पे लाडले तेलंगाना रहा था। ठीक है लाडले, और तेलंगाना का जो प्रतिशत रहा था लाडले वो कितना रहा था आपका जो तेलंगाना का? बिल्कुल तेलंगाना सौ प्रतिशत, कर्नाटका के 99.5 और तमिलनाडु के सत्तानवे पॉइंट आठ, तमिलनाडु के सत्तानवे पॉइंट आठ प्रतिशत के साथ तीसरी पोजीशन पे रहा था लाडले। ठीक है, बात करते हैं इसके अलावा अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगले क्वेश्चन में क्या लाडले कि उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र कहां स्थापित किया गया या कहां किया जा रहा है? फरीदाबाद, गोरखपुर, गुरुग्राम या राखीगढ़ी। तो साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बिल्कुल लाडले, जी हां बिल्कुल आपका राइट आंसर है, बिल्कुल। कहां पे? गोरखपुर में, और चारों के चारों ही आपके एक ही राज्य में है, बिल्कुल। तो गोरखपुर में यह स्थापित हुआ था। इसके अलावा बात करते हैं आपके अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है लाडले कि किस भारतीय विमान कंपनी ने एयरबस में विमानों की खरीद का समझौता किया है? SpiceJet, Vistara India, Air India या इंडिगो? बड़ा Important Question है आप सभी के लिए, तो साथ दीजिए एक बार सभी बच्चे कमेंट सेशन में। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल लाडले, बिल्कुल बिल्कुल साथ दीजिए एक बार। बिल्कुल, भारतीय विमान कंपनियों ने एयरबस से 500 विमानों की खरीद का समझौता किया है इंडिगो से। ठीक है लाडले, बिल्कुल। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं लाडले, जो अगला क्वेश्चन रहेगा आपका कि 21 जून 2023 को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया था? दसवां, ग्यारहवां, आठवां या नौवां? तो चाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है लाडले। बिल्कुल सभी बच्चे एक बार छाप दीजिए कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बिल्कुल लाले, जो 21 जून 2023 को जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था वो अगर संख्या की दृष्टि से देखा जाए तो लाडले आपका नौवां संस्करण था, और उसकी जो थीम थी लाडले, वो अगर थीम भी पूछी जा सकती है तो लाडले इसकी थीम क्या थी? वसुदेव कुटुंबकम। वसुदेव कुटुंबकम इसकी जो थीम रही थी लाडले। ठीक है, बिल्कुल लाडले। इसके अलावा बात करते हैं इसमें अलग जो आगे क्वेश्चन पूछा जा सकता है लाडले, वसुदेव कुटुंबकम का वैसे अर्थ होता है धरती ही परिवार है। अगर इसका अर्थ पूछ लिया जाए तो इसका अर्थ होता है लाडले धरती ही परिवार है, धरती ही परिवार है, ये इसका अर्थ होता है। ठीक है लाडले, इसके अलावा बात करते हैं साल 2014 में जब नरेंद्र मोदी जी ने योग को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाई और जो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा संयुक्त राष्ट्र की बैठक हुई थी उसमें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाए जाने की जो मांग रखी गई थी जिसे स्वीकार किया गया था और 21 जून कोई साल को जो 21 जून होती है उसको सबसे पहले जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो पहली बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था वो कब मनाया गया था लाडले आपके? क्योंकि 2014 में जब मांग की थी मोदी के द्वारा और जब 21 जून अगली बार आया था, कब? 21 जून को मनाया जाता है योग दिवस और 21 जून 2015 को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहली बार इसे योग दिवस मनाया जाया गया था। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लाडले अगला क्वेश्चन है आपका, बिल्कुल केंद्र सरकार ने अप्रैल 2023 में पेट्रोल में कितना प्रतिशत इथेनॉल मिश्रण की योजना प्रारंभ की है? तो सभी बच्चे एक बार कमेंट सेक्शन में छाप दीजिए, 20%, 15%, 25% या 10%। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में, बिल्कुल राइट ऑप्शन है। बिल्कुल बिल्कुल पतंजलि के आधुनिक योग के जनक रूप में भी माना जाता है। बिल्कुल लाडले, बिल्कुल ये अभी ही लागू हुई थी, 1 अप्रैल से ये योजना लागू की गई है। बिल्कुल इससे पहले बिल्कुल लाडले जी हाँ, इससे पहले जो 10% थी और 1 अप्रैल कब लाडले, 1 अप्रैल 2023 से ये दर है वो लाडले 20% हो गई थी और अब ये कब तक रहेगी लाडले? 2030 तक 20% रहेगी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की लाडले, तो अगला क्वेश्चन है कि वर्ष 2021 का गांधी शांति पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? जी हाँ किया जाएगा, क्योंकि अभी 2023 चल रही है, फिर भी 2021 का कैसे लाडले बिल्कुल किया जाएगा। अभी तक उस टाइम दिया गया ना था, कोरोना काल था, इसलिए अभी हाल ही में बैठक हुई थी, अभी उसमें निर्णय लिया गया था कि किसको दिया जाएगा। तो एक बार कमेंट सेशन में सभी बच्चे छाप दीजिए, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बड़ा इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है लाडले कि वर्ष 2021 का गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया जाएगा? जी बिल्कुल लाडले, बिल्कुल बिल्कुल राइट ऑप्शन आपका, जी हाँ बिल्कुल गीता प्रेस गोरखपुर को ये दिया जाएगा 2021 का गांधी शांति पुरस्कार लाडले। बिल्कुल बात करते हैं इसके अलावा इनाम बिल्कुल 1 करोड़ जिसे 10 मिलियन के बराबर माना जाता है। बिल्कुल नवीनतम जो विजेता है गीता प्रेस, बिल्कुल लाडले।
दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार तेईस में इसे सम्मानित किया जाएगा। और सबसे पहले सम्मानित कब किया गया था लाले? उन्नीस सौ पिचानवे में, प्रथम बार उन्नीस सौ पिचानवे में, प्रथम बार उन्नीस सौ पिचानवे में। और 2023 में किसे दिया गया है? गीता प्रेस गोरखपुर को 2021 का गांधी शांति पुरस्कार दिया गया था। और इसकी इनाम की राशि कितनी है लाडले? अगर राशि पूछ ली जाए तो राशि भी याद रखना लाडले, एक करोड़। कितना? एक खोखा, एक करोड़ इसकी इनाम राशि है। बिल्कुल बिल्कुल, जिसे प्रस्तुत बिल्कुल भारत सरकार के द्वारा इसे दिया जाता है। महात्मा गांधी के नाम पर अंतर्राष्ट्रीय गांधी जो पुरस्कार है बिल्कुल भारत सरकार के द्वारा प्रतिवर्ष ये दिया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। ये अगला क्वेश्चन आपका बिल्कुल बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप सभी के एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है कि रणजी ट्रॉफी 2023 विजेता टीम कौन सी है? चार टीमें आपके सामने हैं, छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के, बड़ा इंपॉर्टेंट है। रणजी ट्रॉफी 2023 विजेता, Important Question, बिल्कुल बिना किसी देरी के। जी बिल्कुल लाले, बिल्कुल आपका राइट आंसर है। सौराष्ट्र विजेता रही थी आपकी 2023 की। बात करते हैं सौराष्ट्र ने जो 9 विकेट से हराया था, किसको हराया था लाडले? बंगाल को हराया था 9 विकेट से। 9 विकेट से आपके बंगाल को हराया था, बंगाल उपविजेता रही थी और विजेता सौराष्ट्र की टीम रही थी। बिल्कुल लाडले। और भारतीय क्रिकेट काउंसिल बोर्ड के द्वारा यह आयोजित एक क्रिकेट चैंपियनशिप है। और बात करते हैं भारत ने अभी तक दो हज़ार तेरह में चैंपियनशिप जीती थी, जो महेंद्र सिंह धोनी के कार्यकाल में जीती थी, वो अंतिम चैंपियन ट्रॉफी थी। जो बात करते हैं, अगली बात करते हैं कि चलने के अधिकार को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? हरियाणा, गुजरात, पंजाब या राजस्थान? तो जवाब दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। आज का क्वेश्चन बड़ा Important Question रहेगा सभी बच्चों के लिए। बिल्कुल लाले, जो चलने के अधिकार को लागू करने वाला जो पहला राज्य था, जो किसने प्राप्त किया है गौरव लाडले? पंजाब ने। और बात कर लेते हैं पंजाब के सीएम की, किसकी? सीएम की, चीफ मिनिस्टर या मुख्यमंत्री की। मुख्यमंत्री की, पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है लाडले? वो हैं सबसे इंपॉर्टेंट पूछा जाता है लाडले, भगवंत मान। और ये खास ही में चर्चा में इसलिए रहते हैं क्योंकि ये बार बार नई नई घोषणाएं करते हैं, नई नई योजनाएं निकालते हैं भगवंत मान। बात करते हैं इनकी पार्टी कौन सी है लाडले, तो इनकी पार्टी से भी पूछा जा सकता है। तो पार्टी इनकी आम आदमी पार्टी है।
आम आदमी पार्टी इनकी पार्टी का नाम है, बिल्कुल। और आम आदमी पार्टी के अलावा इसकी एक आम आदमी पार्टी के और सीएम है वो है दिल्ली के, कौन से हैं? दिल्ली के जो राष्ट्रीय संयोजक है जैसे अरविंद केजरीवाल, दिल्ली के सीएम, वो भी आम आदमी पार्टी से हैं, ठीक है लाडले, बिल्कुल। और दिल्ली के सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल। चाप लीजिए एक बार सभी बच्चे, उसके बाद आगे की क्वेश्चन और की चलेंगे, अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे लाडले। बिल्कुल अगला क्वेश्चन आपके सामने कि चर्चा में रही पर्यटन पनडुब्बी टाइटन का संबंध किस कंपनी से है? अमेजोन, ओशनगेट, गूगल या माइक्रोसॉफ्ट? तो साहब दीजिए, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। चर्चा में रही पर्यटन पनडुब्बी टाइटन का संबंध किस कंपनी से है? बिल्कुल साहब दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बिल्कुल बिल्कुल ओशन गेट जो कंपनी थी, ठीक है लाडले, कौन सी थी लाडले जिसका संबंध ओशन गेट कंपनी से था। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपका कि भारतीय वायुसेना ने रणविजय अभ्यास का आयोजन कहां किया गया था? नई दिल्ली, जोधपुर, शिलोंग या प्रयागराज? तो साहब दीजिए एक बार बिना किसी देरी के, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है लाडले? जी बिल्कुल लाडले, जो इनका मेन मुख्यालय था वो लाडले आपके प्रयागराज में था। और इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं लाडले कि जो आपकी यह अभ्यास हुआ था वो लाडले आपके 16 से 23 जून को हुआ था। अभी हाल ही में 8 दिन का ये अभ्यास रहा था जिसमें दिन और रात भारत जो सेना थी उन्होंने अपनी जान झोंक दी थी पूरी। और यूबी हिल्स और central air command area of responsibility में आयोजित हुआ था, ठीक है। ये एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये एग्जाम में क्वेश्चन छपने वाला है, बिल्कुल लाडले। बात करते हैं आपका अगला क्वेश्चन, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन सी रही? चार टीमें आपके सामने, इंग्लैंड, भारत, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड। तो साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बड़ा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रहा है आज का। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम।
देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है लाडले। तो चाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बिल्कुल बिल्कुल लाडले, जिसमें विजेता टीम रही थी आपकी ऑस्ट्रेलिया और उपविजेता टीम कौन रही थी आपकी भारत। भारत के सामने 444 रनों का जो विशाल लक्ष्य रख दिया था बिल्कुल लाडले, जिसमें भारत की शर्मनाक हार हुई थी लाडले, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने 209 रन से हराकर रोहित शर्मा की टीम को लगातार दूसरी बार विश्व टेस्ट चैंपियनशिप से खिताब से वंचित किया था। इससे पहले भी भारत डब्ल्यूटीसी जो फाइनल हुआ था वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में भी हार का सामना करना पड़ा था और लगातार दूसरी बार विजेता टीम कौन सी रही है आपकी ऑस्ट्रेलिया टीम रही है। और आगे 2024 में जब आगे वाले होगा जब आपका डब्ल्यूटीसी, उसमें आपकी एकमात्र ऐसी टीम है वेस्ट इंडीज जो क्वालिफाई भी नहीं कर पाई, ये पहली टीम होगी। बिल्कुल ये भी आपके लिए Important Question रहेगा। बिल्कुल आज का जो सेशन था बड़ा इंपॉर्टेंट रहा था। इसी के साथ आपके इस बीच से क्लास से इजाजत लेंगे और आज की क्लास अति महत्वपूर्ण होगी। एक बार सभी बच्चे इसको शेयर जरूर कर दे, क्योंकि इस आपके सीएचएसएल का एग्जाम का एडमिट कार्ड आ चुका है, Delhi Police का एग्जाम आपके सिर पे मंडरा रहा है, आरपीएफ की भी वैकेंसी आ चुकी है, एमटीएस की भी वैकेंसी आ चुकी है, एग्जाम डेट आ चुकी है। तो सभी बच्चे बिना किसी देरी के कमर कस लीजिए, क्योंकि समय आपके पास बहुत कम बचा है। इसीलिए कहते हैं कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा। यूं रूठ कर ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। लाल जय हिंद, जय भारत।